बड़वानी शहर के व्यापारी हुए लामबंद, कहा कचहरी रोड का कंटेनमेंट एरिया हटाए प्रशासन। व्यापारियों की बात का असर, प्रशासन ने मांगे मानी।
बड़वानी जिले में कोरोना लगातार फैल रहा है, जिसको लेकर प्रशासन भी मुस्तैदी से अपना कार्य कर रहा है। लेकिन किसी व्यक्ति के किसी क्षेत्र में पॉजिटिव आए जाने के बाद प्रशासन पूरे क्षेत्र को कंटेनमेंट एरिया बना देता है, जिससे आवाजाही पूरी तरह बंद रहती है। ऐसा ही एक कंटेनमेंट एरिया कचहरी रोड पर बनाया गया था, जो दस दिन से पूरी तरह बंद था, जहां से पॉजिटिव पाए गए लोग भी स्वस्थ होकर घर लौट आए हैं। बावजूद कंटेनमेंट एरिया बना हुआ था, जिसको लेकर आज रहवासी और व्यापारी लामबंद हो गए और कंटेनमेंट एरिया हटाने की मांग की, जिस पर थाना प्रभारी ने उच्च अधिकारियों से चर्चा कर कंटेनमेंट एरिया को आज छोटा करते हुए जो संबंधित लोग थे उन्हीं के आसपास जारी रखा है, बाकी पूरा कंटेनमेंट एरिया हटा दिया गया है। थाना प्रभारी भी मानते हैं कि लोगों के व्यापार प्रभावित हो रहे थे, जिसको लेकर उन्होंने एस डी एम से बात की, जिनकी इजाज़त के बाद अब लोग अपनी दुकानें भी खोल सकेंगे। बड़वानी से अतुल कुमावत की रिपोर्ट।
देखिए, ये जो कचहरी रोड पे जो कंटेनमेंट है, यहाँ पे कुछ व्यापारी वर्ग है, उनकी डिमांड थी कि उनका व्यापार प्रभावित हो रहा है और बड़ा इलाका है कंटेनमेंट का, तो एस डी एम मैडम और तहसीलदार साहब और पुलिस ने जो है वहाँ उस इलाके को थोड़ा छोटा कर दिया गया है, मतलब जो प्रभावित है उसी को कवर किया है, बाकी का जो है इलाका खोल दिया गया है ताकि व्यापार लोगों का प्रभावित ना हो।
सर, दुकानें खुलने की छूट दी गई है।
हाँ, मेरी अभी तहसीलदार साहब से बात हुई है, तो ये उनके आदेश है एस डी एम मैडम के कि दुकान जो है खोल सकते हैं वो लोग।
किस चीज़ को लिए विवाद हुआ है यहाँ पर, क्या हो रहा है?
ये कंटेनमेंट एरिया जो बनाया गया है, इसे पूरी गली को सील कर दिया गया है, जबकि रंजीत चौक में और झंडा चौक के पेशेंट के साथ उसी घर को कंटेनमेंट एरिया में बंद किया गया और यहाँ पे वार्ड के लोगों ने उसी एरिया को उस घर के आसपास ब्रिकेट लगा के बंद करा है और बाकी रोड को खोलने के लिए तहसीलदार और एस डी एम महोदय से बात चल रही है, इस रोड को खोला जाए ताकि ये छोटे व्यापारी लोग हैं, इनकी जीविका इसी व्यापार से, छोटे व्यापार से चलती है, इनकी दुकानदारी चालू हो सके।
कितने दिन से बंद है?
ये करीब करीब दस रोज से बंद है। वो पेशेंट सब घर आ चुके हैं।
छब्बीस तारीख से बंद है।
क्या चाहते हैं आप?
अब हम ये चाहते हैं कि इस गली को खोला जाए और जो पेशेंट जिन घर के हैं उस घर के आसपास सील किया जाए, उस घर को सील किया जाए।
मोहनलाल कुमरावत, पूर्व पार्षद,
क्या करते हो आप?
पान दुकानदार।
क्या दिक्कतें आ रही है आपको?
दिक्कतें ये आ रही है कि आज हम दस दिन से बेघर हैं और हम प्रशासन का हमेशा सहयोग करते आए हैं। ढे पहला लॉकडाउन में भी दुकानें हमने बंद रखी है और अब हम ये चाहते हैं कि हमारा पूरा मोहल्ला चालू हो जाए और जहां ये पेशेंट निकले वहीं पे रोक की जाए और रास्ता चालू किया जाए और सबकी दुकानें चालू होगी तो अपनी रोजी रोटी चलेगी।
ये एरिया में कितने निकले?
कचहरी रोड, ये एरिया में थे दस पेशेंट, अब घर आ चुके हैं,
स्वस्थ होकर आ चुके हैं।
इसलिए हमारी निवेदन है कि कचहरी रोड खोला जाए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।